तर उत्पादन तक्निकी पर काम करके सरक्षित खेती में यह आयाम दिखा रहे हैं इस स्टॉल के माध्यम से कि सरक्षित खेती में अच्छी और उच्छ गुडवत्ता के उत्पादन के लिए हम ऐसी तक्निकों का इस्तेमाल करते हैं कि जिसमें वर्स भर सबजी और फूल फसलों का सरक्षण कर उची और अच्छी गुडवत्ता के फूल और सबजी की फसले उगाते हैं जैसा कि आप देखते हैं कि वर्स भर अच्छी गुडवत्ता की सबजी और फूल उगाने के लिए हमें फसलों का सरक्षन वर्स भर करना आवस्यक होता है इसके लिए जो मुखे आयाम है वो यह है कि सबजी और फूल की फसलों के लिए सरक्षित सरक्षनाओं का होना बहुत आवस्यक है जिसमें आप वर्स भर तापमान, पानी की मात्रा और खाद उर्वरक की गुडवत्ता को समाल कर पौधों को देते हैं वो जो कि उनकी आवस्यक्ता के अनुरूप होती है ऐसा करने से वर्स भर इन फसलों की गुडवत्ता भी बनी रहती है और सतत वर्दी के साथ साथ हमें अच्छी गुडवत्ता के फूल और सबजियां प्राप्त होती है जैसा कि आप जानते हैं निरंतर बढ़ने वाले पौधों के लिए सुगम रूप से पानी की एक उचित व्यवस्था होनी चाहिए और सरक्षित सरचना में तापमान और आपेक्षिक आदरता को समान बनाए रखना आवस्थक है जिस से कि जो फूल और पत्तियां हैं उनकी चमकदार अवस्था बनी रहे और गुडवत्ता में वो सतत रूप से हमें प्राप्त होती रहे झाल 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 झाल